नवश्कार न्यूस्टुटिन एड़र के उत्राखंट बुलिटिन में आप सबी का स्वागत है इस खास बुलिटिन में हम आपको खबरों के साथ साथ हर रोज उत्राखंट के एक जानी मानी हस्ती के बारे में जानकारी देंगे तो चलिए शुरुवात करते हैं आज की बड़ी हेड्लाइन से अगरे तीम दिनों में बदल जाएगा उत्राखंट में मौसम का मिजाज मौसम विभाग ने जारी किया अलट करमचारी राज़ बीमा ने 36 पदों पर निकाली भरती दो जून तक करें ऑनलाइन आवेदन उत्राखंट में थमने लगी कोरुना की रफ्तार देखें पिछले 24 घंटे में कितने मरे स्वस्थों कर लोटे अपने घर अब समाचार विस्तार से मुख्यमंत्री तीरस सिंग रावत ने टीही दोरे के दोरान TSDC हाइट्रो इंजिनिरिंग कॉलेज में लगबग 96 लाग की लागा की 42 योजनाओं का शिलान्यास और लोकारपन किया जिसमें लोनीवी की 5, सिचाई की 4, R.E.A.S. की 5, P.M.G.S.Y. की 5 परियटन विभाग की 2 योजनाओं शामिल हैं वहीं सिलान्यास में लोनीवी की 4, I.E.A.S. की 9, P.M.G.S.Y. की 1, वोपेजल निगम की 7 योजनाओं भी शामिल हैं इस दौरान CM3 ने वर्चुल मादियम से देवप्रियाग में बने 70 बैट के कोविट केर सेंटर का लोकारपन भी किया CM ने इस दौरान TSDC हाइट्रो इंजिनरिंग कॉलेज में बने कोविट केर सेंटर में मरीजों से PPPE किट पहन कर मुलाकात भी की खबर हलदवानी में बन रहे कोविट अस्पताल की ननिताल सांसत अजे भट ने राजकी मेडिकल कॉलेज में DRDO द्वारा तैयार किये जा रहे 500 बैट के फैब्रिक एडिट कोविट अस्पताल का निरिषण किया इस दौरान उन्होंने कहा कि अस्पताल के शुबारम के लिए उन्होंने रक्षा मंतरी राजनास सिंग से अनिरोध किया है यदीवे हामी भर देते हैं तो आगामी मंगलवार को देश के रक्षा मंतरी अस्पताल का वर्च्वली शुबारम करेंगे सांसत भट ने कहा कि अस्पताल का निर्मान लगभग पूरा हो चुका है जल्द ही इसे जनता की सेवा के लिए शुरू किया जाएगा खबर उत्रखंड में कर्फियों की उत्रखंड में 8 जून तक कोरोना कर्फियों बढ़ा दिया गया है अब सुबा 8 बजे से दोपर एक बजे तक आवशक वस्तूओं की दुकाने खुलेंगी वहीं अब एक और पाच जून को पर्चून की दुकाने सुबा 8 बजे से दोपर एक बजे तक खुलेंगी कर्फियों अबदी के दरान एक जून को स्टिशनरी की दुकाने खोली जा सकेंगी यो जनकारी सरकार के प्रवक्ता एवम कैबिनेट मंतरी सुबोत उन्यान ने दी है इसके अलावा एक जून यानी आज से उत्रपरदेश में भी धील दे जानी शुरू हो जाएगी इससे ये भी उमिज जताई जा रही है कि उत्राखंड से यूपी के लिए रोडवेश की बसों का संचालन हो सकेगा खबर सागर राणा हत्याकांड की नई दिल्ली के चातर साल स्टेडियम में हुआ पहलवान सागर राणा की हत्याका मामला अब दे भूमी की ओर रुख करता जा रहा है दरसल सागर हत्याकांड में गिरफतार हुए शुशिल कुमार को दिल्ली पुलिस क्राइम ब्रांच की टीम हरिदवार लेकर आने की तयारी में है बताया जा रहा है कि वारदात के बाद सुशिल कुमार दिल्ली से भाहर कर हरिदवार पहुचा था ऐसे में पुलिस को शक है कि शुशिल ने अपना फोन यहीं पर ठीकाने लगाया है इसके अलावा और भी कई सबूतों की तलाश में शुशिल कुमार को यहां लाया जा रहा है पुलिस के मुताबिक सुशिल ने यहाँ पार अलग अलग लोगों के फोन भी इस गड़ी में इस्तमाल किया था जिनकी भी तलाश की जा रही है दोस्तों New Student Network आपको हमेशा अपडेट करता रहता है इसलिए आप वीडियो को देखने के साथ एक लाइक जरूर कर दें जिससे हम आपको आपकी तरक्की से जुड़ी हर एक जानकारी आप तक पहुचाते रहें अकाश ये बिजली गिरने की भी संभावना है वहीं परवती शेत्रों में हलकी बारिश की संभावना जताई गई है मैदानी शेत्रों में 30-40 किलोमेटर प्रती घंटे की रफ़तार से तेज हमाई भी चलेंगी पहाडों के अधिक उचाई वाले शेत्रों में बर्फ भी गिर सकती है मौसम विज्ञान केंद्र के वरिश मौसम विज्ञानी डॉक्टर रोहित के मुताबेत इन दिनों अरफ सागर और बंगाल की खाडी से लगातार नम हवाओं का आना जाना जारी है जिसके चलते उत्राखंट समेथ कई परविती राज्यों में मौसम का मिजाज बदला हुआ है अगले तीन दिनों तक पहार से लेकर मैदान तक बारिश देहने को मिलेगी जिसका असर गर्मी पर भी पड़ेगा खबर करमचारी राजी बीमा निगम में भरती की करमचारी राजी बीमा निगम ने फेकल्टी और सीनियर रिजिजेंट के 37 पदों पर भरती निकाली है इच्छु को मिदवार इस भरती के लिए ऑनलाइन आवेदन भी कर सकते हैं आवेदन की अंतंतिती दो जून रखी गई है वोकेन इंटर्वियो तीन जून को होंगे इस भरती पर योग मिदवारों का चयन इंटर्वियों में परफोर्मेंस के अधार पर किया जाएगा वेदन मान 1,31,000 रुपे से 2,30,000 रुपे प्रतीमा निर्धारित किया गया है अभी आवेदन के लिए आप स्क्रीन और डिस्रिप्शन बॉक्स में दिये गए आवेदन लिंक पर क्लिक कर सकते हैं उत्रखंड में आज कोरोना के 1156 नए मामले सामने आये हैं वही 44 मरीजों की मौत हुई है आखडों के मुताबेत पिछले 24 घंटों में 3049 मरीज ठीक हुए हैं जिसके बाद प्रदेश में एक्टिव केसों की संक्या 28,371 पहुच गई है स्वासिवग दुवारा जारे बुलिडिन में पिछले 24 घंटे में अलमोणा में 82, बागिश्वर में 47, चमुली में 64, चमपावत में 32, दहरादून में 205, हरिद्वार में 105, ननिताल में 161, पौरीगडवाल में 84, पिथाडगड़ में 74, रुध्यप्रयाक में 37, टीडीगडवाल में 42, उतमसीनगर में 143, और उत्रकाशी में 50 नहे मामले सा उत्रकंडी शक्षियत में आज हम आपको बताने जा रहे हैं मंगलेश डबराल के बारे में उसकूली शिक्षा उन्होंने दहरादून से पूरी की, उन्होंने भारत भवन भोपाल से प्रकाशित पुर्वा ग्रह में सायक संपादक के रूप में भी कार किया, मंगलेश डबराल जनसक्ता के संपादक भी रह चुके हैं, इस शेतर में अपनी यातरा के दौरान मंगल अगर आप इसको यूटूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, अगर आप फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को लाइक करिए और हमारे पेज को फॉलू करें, नमस्कार